चलिए, हाँ, ये क्लास आप लैपटॉप से भी यानी कि वेब से भी आप क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। कुछ लोग इसमें वेब पर आए हैं तो वेब से भी क्लास कर सकते हैं और एप्लीकेशन से भी क्लास कर सकते हैं, दोनों तरीका। वेब से करने के लिए वेबसाइट पर जाना होगा और ऐप से करने के लिए तो ऐप पर जाना होगा, ठीक है, लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर क्या है कि आपका जो ये estimating and costing and valuation, थोड़ा सा मैं बेसिक चीजों को लेकर चलूंगा। जो भी टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा पहले मैं एकदम बेसिक से मैं ये समझूंगा कि आप लोग डिप्लोमा किए ही नहीं है, इस इस लेवल से आपको पढ़ाऊंगा, ठीक है, यानी एकदम बेसिक से। बहुत सारे लोग हैं छोड़ दिए होंगे, बहुत सारे लोग अभी तैयारी करने आए होंगे, तो ऐसा होता है। तो ऐसा नहीं है कि हम एकदम पूरा बेसिक से पढ़ाएंगे ताकि आपको चीजें समझ में आए। तो हम ये समझेंगे कि आपको आता ही नहीं, बेसिक समझाते हुए लिखाते हुए नोट्स साथ में रखे रहिएगा। यदि आप लिखते हुए छूट भी जाता है तो ये स्लाइड वाला पीडीएफ यानी पैनल पीडीएफ Upload हो जाता है कोर्स में आपके वीडियो के ठीक नीचे, तो आप उसको बाद में ओपन करके लिख भी सकते हैं, ठीक है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, जो छूट जाएगा। बाकी चीजों को समझते चलिए। ऐसा भी कर सकते हैं आप कि आप चाहे अभी पढ़ते समय समझते रहिए, बाद में फिर आप क्या करिएगा लिख लीजिएगा, या साथ साथ लिखते भी लिख सकते हैं। तो यहां पर डालिए estimating estimating costing and valuation valuation. देखिए इस सब्जेक्ट को इस समय डिप्लोमा में क्वांटिटी सर्वेइंग एंड वैल्यूएशन के नाम से लोग जान रहे हैं, क्यूएसबी, लेकिन ये पहले से ही सब्जेक्ट ये estimating costing एंड वैल्यूएशन के नाम से जाना जाता है। देखिए एस्टिमेटिंग का यहां पर जो हिंदी है वो है क्या, आकलन, या फिर इसको हम प्राकलन भी कह सकते हैं। आकलन मतलब हम आंकते हैं, यानी कि पहले से फोरकास्ट कर लेते हैं, पहले से पता लगा लेते हैं, ठीक है, कि कितना इसका क्वांटिटी है, जो भी मटेरियल होगा या जो भी प्रोडक्ट तैयार किया जा रहा होगा। कॉस्टिंग यानी कि उसकी लागत, ठीक है, लागत के बारे में पता लगाया जाता है। और वैल्यूएशन का मतलब यहां पर क्या है, उसकी जो वैल्यू होती है, ठीक है, वैल्यूएशन मतलब यहां पर क्या है, उसकी जो वैल्यू है, वैल्यू को हम लोग क्या करते हैं यहां पर पता लगाते हैं एक तरह से। यहां पर वैल्यू क्या है उसकी, इस समय जो है कीमत क्या है, इसको यहां पर क्या करते हैं, पता लगाते हैं। तो एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग एंड वैल्यूएशन, यही चीज आप डिप्लोमा में पढ़ रहे थे, क्योंकि यहाँ पर मैक्सिमम सभी लोग डिप्लोमा ही हैं। और मैं बताऊंगा कि डिप्लोमा में भी आप लोग क्या कर रहे थे, क्वांटिटी सर्वेइंग एंड वैल्यूएशन वहां पर सब्जेक्ट में आ गया था, ठीक है।
अब इसमें क्या है कि जो पहला टॉपिक है आपका वो है, अच्छा कौन कौन से टॉपिक आप पढ़ेंगे, पहले हम इस, इसके सिलेबस की बात कर लेते हैं, ठीक है। इसके सिलेबस की बात कर लेते हैं कि आप यहाँ पर कौन कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं। तो आप पहले ही अपने पेज पर इसके टॉपिक का नाम नोट कर लीजिए, ठीक है। इसके टॉपिक का क्या करिए, नाम नोट कर लीजिए पहले ही, आप टॉपिक नाम नोट करिए, ठीक है। हम्म, ठीक, सिलेबस लिखेंगे एस्टिमेशन। पहला है एस्टिमेशन, जो हम पहला चैप्टर पढ़ाएँगे वो है एस्टिमेशन, और एस्टिमेशन में ही type of estimation वो सब कुछ आ जाएगा, ठीक है। दूसरा है यहां पर basic measurement of work, basic measurement of work, of work, जो काम हो रहा होगा, जैसे ईंट खिंचनाई हो रही, ठीक है, मशीनरी वर्क हो रहा है, कंक्रीटिंग वर्क हो रहा है, जो भी वर्क हो रहा है उसका हम यूनिट यहां पर देखेंगे, मेजरमेंट कैसे करेंगे, वो सारी चीजें, कैलकुलेशन कैसे करेंगे, वो सारी चीजें यहां पर पढ़ाएँगे आपको। तीसरा है बिल्डिंग एरिया। जैसे हमारी जो बिल्डिंग होती है ना, उसमें अलग-अलग पार्ट जो है उसका अलग-अलग एरिया अलग-अलग नामों से जाना जाता है, ठीक है। जैसे कवर्ड एरिया देखे होंगे, प्लिंथ एरिया, ठीक है, इस तरीके से एरिया रेशियो, बहुत सारी चीजें आप देखें, कोर्टयार्ड एरिया, वो सारे हम बिल्डिंग एरिया वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। चौथा है यहाँ पर rate analysis and valuation, rate analysis दर विश्लेषण, रेट एनालिसिस दर विश्लेषण एंड वैल्यूएशन, इसका हम हिंदी भी लिखवा देंगे अभी, चाहे अभी हम चैप्टर पढ़ाते रहेंगे वहां पर हिंदी लिखवा के चलेंगे, अभी आप इंग्लिश ही लिखिए, ठीक है। वैल्यूएशन, वैल्यूएशन का जो हिंदी होता है वो मूल्यांकन होता है, यहाँ पर मूल्यांकन लिख दीजिए। क्या होता है ये, मूल्यांकन, कभी कभी दिमाग से उतर जाता है मेरे, मूल्यांकन, ठीक है, मूल्यांकन तो आकलन, लागत और मूल्यांकन। जैसे कोई चीज 10 साल से बनी है बिल्डिंग, अब इस समय उसका क्या मूल्यांकन आप करेंगे, तो वही क्या है आपका मूल्यांकन, यानी कि उसकी क्या वैल्यू आप लगा रहे हैं। Rate analysis and valuation. Next chapter है आपका पांचवा chapter, earth work calculation, earth work calculation, ठीक है। और उसके बाद बिल्डिंग प्लानिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट। वैसे छठवां चैप्टर बहुत कम पूछता है, ठीक है, बिल्डिंग प्लानिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट, प्लानिंग एंड कॉन्ट्रैक्ट। अलग अलग बुक से अगर आप पढ़ते हैं तो ये चैप्टर आगे पीछे हो सकता है, लेकिन मैं यहाँ पर अपने अनुसार, जैसे हम आपको सीक्वेंस अनुसार पढ़ा रहे हैं, ताकि अगर आप जैसे मान लीजिए अर्थवर्क पहले पढ़ लेते हैं तो उससे क्या हो प्रॉब्लम होगी कि कुछ चीजें जैसे आपको बिल्डिंग एरिया के बारे में नहीं पता है या किसी चीज की रेट एनालिसिस या वैल्यू नहीं जो पता है तो आप अगला वाला नहीं कर सकते। तो इसीलिए हम सीक्वेंस वाइज आपको पढ़ाएंगे थ्योरेटिकल के रूप में पूरा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ थोड़ा थोड़ा पढ़ाया जाएगा, पूरे डिटेल्स में हम बात करेंगे। तो आइए पहला चैप्टर डालिए, चैप्टर फर्स्ट एस्टिमेशन। एस्टिमेशन आकलन। ये टोटल छह चैप्टर ही कवर करे जाएंगे आपको, इसमें पूरा खत्म हो जाएगा, फिनिश। हाँ, कुछ चीजें अगर रह जाती हैं, जैसे कुछ मिसलेनियस टॉपिक होते हैं जो चैप्टर अलग, चैप्टर के अलावा हम आपको अलग से पढ़ा देंगे। दो चार चार टॉपिक होते हैं, जैसे कहीं दरवाजे का कुछ है, इस तरीके का अलग अलग आता है, तो वो अलग से हम आपको पढ़ा देंगे, ठीक है। हम्म, नोट कर लीजिए। देखिए यहाँ पर भरपूर समय भी मिलेगा आपको, चीजों को आप जैसे ऑफलाइन क्लासेस में क्लास करते हैं उसी तरीके से आप यहाँ पर क्लास करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखेंगे चैप्टर फर्स्ट डालिए एस्टिमेशन। अब मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख दे रहा हूं, ECV estimating costing and valuation, chapter first, ठीक है। एस्टिमेशन, एस्टिमेशन यानी कि आकलन। देखिए हर चैप्टर का आगे हम हिंदी लिखते चलेंगे, परेशान मत होइएगा। आकलन, ठीक है, आकलन लिखिए, हेडिंग डालिए एस्टिमेशन। देखिए किसी भी तैयारी को करने के लिए आपके पास भरपूर कंटेंट होना चाहिए, शॉर्ट नोट्स होनी चाहिए। भरपूर अगर कंटेंट है तो आप तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। अगर आपके पास मटेरियल ही नहीं है सही तरीके से तो तैयारी करने में फिर असुविधा होती है, ठीक है। इसीलिए पूरा कंटेंट भरपूर देते हैं। तो आकलन या फिर इसको हम प्राकलन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? प्राकलन भी बोलते हैं। डिप्लोमा में आप लोग पढ़े हुए होंगे। आखिर एस्टिमेशन है क्या चीज, आखिर एस्टिमेशन है क्या चीज? देखिए जो भी कोई भी काम जब प्रस्तावित किया जाता है, प्रस्तावित करने के बाद जैसे हम आपसे ये कहें कि ये बिल्डिंग हमें बनवानी है या बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन करवाना है, तो इसका मतलब हम आपके सामने प्रस्ताव रख रहे हैं। क्या कर रहे हैं? प्रस्ताव रख रहे हैं कि हाँ ये बिल्डिंग बनवाना है, ठीक है। तो कंस्ट्रक्शन वर्क अब आप क्या करेंगे, शुरू करेंगे बिल्डिंग बनवाने के लिए। तो बिल्डिंग बनवाने से पहले ही आप ये चाहेंगे कि इस बिल्डिंग की पूरी की पूरी क्या निकाली जाए, इसकी क्वांटिटी के बारे में पता लगा लिया जाए कि कितना इसमें ईंट लगेगा, कितना इसमें जो है एग्रीगेट लगेगा, सभी सामग्रियों के या सभी आइटम्स का डिटेल्स या एस्टिमेट तैयार कर लिया जाए, यही क्या कहलाता है आपका एस्टिमेशन कहलाता है। यानी कि पहले से आप फोरकास्टिंग कर ले रहे हैं, पहले से उसको क्या कर रहे हैं, एस्टिमेशन वहां पर कर ले रहे हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, आकलन कहते हैं कि कोई भी काम जो प्रस्तावित है, ठीक है, कोई भी काम, अच्छा ये करते क्यों है एस्टिमेशन, ये इसलिए करते हैं कि ताकि उस पर जो भी खर्च हो रहा है, जो भी उस पर व्यय हो रहा है, ठीक है, जो भी खर्च है वो खर्च के बारे में पता चल जाए या उसकी लागत के बारे में हमें एक अनुमानित लागत का पता लगाया जा सके, जिससे क्या होगा कि उसी हिसाब से पैसे की व्यवस्था की जा सकेगी। तो इसीलिए जो है एस्टिमेशन करते हैं कि जो भी कंस्ट्रक्शन कराना है, कंस्ट्रक्शन होने से पहले या जो भी प्रस्तावित काम है उसके पहले ही हमें क्या कहता है करते हैं, उसकी क्वांटिटी का पता लगाते हैं ताकि उसके खर्च या व्यय के बारे में पहले से पूर्व अनुमान लग जाए, ठीक है। तो इसको ही हम लोग क्या कहते हैं, एस्टिमेटिंग। तो यहां पर हम दो तरीके से आपको डेफिनेशन लिखवा देते हैं, ठीक है। तो लिखिए यहां पर किसी, किसी प्रस्तावित, किसी प्रस्तावित निर्माण कार्य, साथ साथ लिखते चलिए, यानी कि कंस्ट्रक्शन वर्क, कंस्ट्रक्शन वर्क, ठीक है, को शुरू करने से पहले, को शुरू करने से पहले, शुरू मतलब स्टार्ट करने से पहले, ये क्लास यूट्यूब पर भी डल जाएगी, एक दो क्लास डलेगी डेमो के तौर पर, आप अपने मित्र को शेयर कर सकते हैं। करने से पहले उस पर, उस पर होने वाला, उस पर होने वाला व्यय या खर्च, या खर्च या लागत, लागत मतलब जो उसकी कॉस्ट है, ठीक है, ठीक है, का अनुमान लगाया जा सकता है, का अनुमान लगाया जा सकता है, ठीक है, का अनुमान लगाया जा सकता है, ठीक है। या ऐसा लिख सकते हैं कि अनुमान लगाना, अनुमान लगाना एस्टिमेशन कहलाता है, एस्टिमेशन कहलाता है। ठीक है, एस्टिमेशन कहलाता है। इसी को दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं, इसी को दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं, जिसे आप अगर और एक डेफिनेशन लिखना चाहें दूसरे शब्दों में लिख सकते हैं। लिखिए कि किसी भी कंस्ट्रक्शन वर्क को, किसी भी कंस्ट्रक्शन वर्क को, कंस्ट्रक्शन वर्क को करने से पहले, करने से पहले एस्टिमेशन हमेशा ध्यान रखिएगा, कंस्ट्रक्शन वर्क करने से पहले जो हम आइटम्स के बारे में क्या करेंगे, आइटम्स का विवरण पता कर लेंगे, आइटम की डिटेल्स हम पता कर लेंगे और उसके बाद उसी आधार पर उसकी लागत निकाल लेंगे, कॉस्टिंग कर लेंगे, वही हमारा एस्टिमेशन कहलाएगा, ध्यान रखिएगा। तो करने से पहले उसके लिए, उसके लिए आवश्यक मद, मद मतलब आइटम, आइटम मीन्स जैसे उसमें कितना गिट्टी लग रहा है, कितना उसमें कंक्रीट है, ये सारे आइटम्स एवं, एवं रिजल्टेंट की गणना एवं क्वांटिटी लिख दीजिए, ज्यादा अच्छा रहेगा, एवं क्वांटिटी का कैलकुलेशन, एवं क्वांटिटी का कैलकुलेशन करना एस्टिमेट कहलाता है। तो ये बात समझ में आ गई होगी कि एस्टिमेशन मींस कंस्ट्रक्शन वर्क करने से पहले ही किसी भी बिल्डिंग या किसी भी स्ट्रक्चर का आइटम्स का विवरण यानी डिटेल्स या क्वांटिटी का पता लगाना ही क्या कहलाता है, एस्टिमेशन कहलाता है। इससे फायदा क्या होता है? इससे फायदा ये है कि कॉस्टिंग जो उसकी लागत है वो पता चल जाती है। ठीक है, तो आप पहले से फंड की व्यवस्था कर सकते हैं, पैसे इकट्ठा कर सकते हैं। दूसरा, जैसे कभी-कभी क्या होता है कि बिल्डिंग का मान लीजिए कि <clears throat> कोई बाद में आए और बाद में भी आप बनने के बाद भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, तो वो मूल्य वैल्यूएशन में चला जाएगा, ध्यान रखिएगा।
किसी भी बिल्डिंग को बनने के बाद जब आप कॉस्टिंग करते हैं, एक तरह से लागत तुरंत बाद ही निकालते हैं, तब तो वो हमारी एक्चुअल कॉस्ट निकल के आती है। ये वाली जो कॉस्ट इस पर निकलेगी वो एक्चुअल नहीं है, क्योंकि हो सकता है बिल्डिंग बनने के बाद कुछ चीजें और लग जाएं, तो एक्चुअल नहीं है वो। जस्ट बाद अगर आप बिल्डिंग बनने के जस्ट बाद उसकी पूरी जितना पैसा उस पर लगाए हैं वो सारा अगर कैलकुलेट करते हैं तो एक्चुअल कास्ट होती है। लेकिन अगर कुछ दिन बाद बीतने के बाद, जैसे एक, एक साल, दो साल, चार साल बाद उसका वैल्यूएशन करते हैं, तब पर भी एस्टिमेशन करना ही पड़ेगा, बट वो वैल्यूएशन में चला जाएगा, यानी कि उसकी वैल्यू लगाई जा रही है और उसके आधार पर जैसे टैक्स वगैरह लोग देते हैं, इस तरीके का काम होता है। तो वो एस्टिमेशन में तो वो भी है, बट वो वैल्यूएशन पार्ट हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा कि कंस्ट्रक्शन वर्क के पहले ही होता है। नोट कर लीजिए इसको, ठीक है। नेक्स्ट लिखेंगे टाइप ऑफ एस्टिमेशन, या कहिए थोड़ा सा उद्देश्य लिखवा देते हैं, थोड़ा सा उद्देश्य क्योंकि एग्जाम में पूछा जा सकता है। लिखिए purpose of the estimation, purpose of the estimate, प्राकलन का उद्देश्य, purpose of the of the estimate या एस्टिमेशन। पर्पज मतलब क्या उद्देश्य है, क्यों हम एस्टिमेशन कर रहे हैं, क्या उद्देश्य है, क्यों एस्टिमेशन कर रहे हैं। एक एक पॉइंट को लिखते चलेंगे, समझते भी चलेंगे साथ साथ, ठीक है। हाँ, पहला यह है कि कंस्ट्रक्शन के पहले यदि हमें इनके टोटल लागत के बारे में पता चल जाए तो आवश्यक जो भी हमें इसमें धनराशि खर्च करना है वो हम पहले से व्यवस्था कर सकें। नहीं पता, कभी कभी ऐसा होता है ना, कोई घर बनवाता रहता है और पता चला कि उसका जो है पैसा ही खत्म हो गया। तो इससे क्या हो सकता है कि पहले से ही जब लागत की पता चल जाएगी तो क्या करेंगे, फंड की व्यवस्था की जा सकती है। तो लिखेंगे कि कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट होने के पहले फंड की व्यवस्था की जा सकती है, ठीक है। इसलिए हम एस्टिमेशन करते हैं, क्योंकि अगर पता पहले से चल जाएगा तो उसी हिसाब से लोग उसका पैसे की व्यवस्था कर लेते हैं, ठीक है। लिखेंगे नेक्स्ट। दूसरा, अब सभी आइटम्स की कैलकुलेशन हो चुका है, तो इसका मतलब जो भी मशीनरी इस पे लगना है, काम किस तरीके से होना है, कितनी मशीनरी लगना है, कितने आइटम्स हैं, उसकी मात्रा कितनी लगनी है, वो आपको पहले से ही पता चल जाएगा। तो आप उसी हिसाब से ऑर्डर कर सकते हैं पहले से ही। तो लिखिए यहां पर कि आवश्यक मटेरियल की आवश्यक मटेरियल की क्वांटिटी, आवश्यक मटेरियल की क्वांटिटी के बारे में पता लग जाता है, क्वांटिटी ये पता लग जाता है। और और मशीन की और मशीन तथा लेबर की संख्या संख्या का का अनुमान लग जाता है। देखिए ध्यान से, देखिए आवश्यक यहां पर क्या है, जो क्वांटिटी मटेरियल क्वांटिटी है आप उस हिसाब से ऑर्डर कर देंगे कितना हमें सैंड चाहिए, कितना सीमेंट चाहिए, कौन कौन सी मशीन चाहिए, दस मशीन चाहिए, पांच चाहिए, वो भी पता लग जाएगा। लेबर सबसे अहम रोल है, लेबर नहीं मिलते हैं तो पहले से आप लेबर को भी बोल सकते हैं कि फला दिन हमारे यहाँ एक काम है, ठीक है, तो उतने लेबर की भी जरूरत है जितना वो पता चल जाएगा, तो आप उतना ही बुला सकते हैं पहले से ही। तो ये एक इसका सबसे बड़ा बेनिफिट है। तीसरा तीसरा है स्पेसिफिकेशन के अनुपालन से कंस्ट्रक्शन की प्रॉपर्टी बनाई रखी जा सकती है। यह भी एक मुद्दा है कि स्पेसिफिकेशन, जैसे जब भी ये पूरा तैयार होता है प्रोजेक्ट तो उसमें एक स्पेसिफिकेशन लिखा रहता है। तो जब भी एस्टिमेशन करेंगे ना तो एस्टिमेशन में भी एक स्पेसिफिकेशन लिखा होगा, यानी कि उसमें रहता है आपका कि किस तरीके से काम होना है, क्या-क्या चीजें फॉलो अप करनी है, ठीक है, वो सारी चीजें उसमें मेंशन रहती हैं, ठीक है, ये सारी चीजें। हाँ, तो इसीलिए जो है यहां पर यह भी पता चल जाएगा। तो उससे क्या होता है कि आप उसको अप्लाई करवा सकते हैं कि नहीं नहीं काम इस तरीके से ही करो, जल्दीबाजी ना करो, आराम से मिक्सिंग करो, दो मिनट मिक्स करना दो मिनट मिक्स करो, तो उसका अनुपालन हो सकता है, यानी कि उसको अप्लाई कराया जा सकता है स्पेसिफिकेशन को। तो लिखेंगे कि स्पेसिफिकेशन के स्पेसिफिकेशन के अनुपालन से कंस्ट्रक्शन की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी बनाई रखी जा सकती है।
ठीक है। और एक और इसका बेनिफिट है, कंस्ट्रक्शन की जो पीरियड है ना वो पता चल जाएगा। जैसे अगर एस्टिमेशन आप करते हैं तो उसमें ये भी चीज रहता है कि एक साल में कंप्लीट होगा वर्क, छह महीने में कंप्लीट होगा, तो यानी कंस्ट्रक्शन का जो पीरियड है यानी कि निर्माण अवधि, इसके बारे में पता लग जाता है। तो लिखेंगे कि प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट की की प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन पीरियड पीरियड का पता लग जाता है। अच्छी खासी एक कॉपी बनाइए और रफ ऑफ से काम मत चलाइए, ये भविष्य में भी आपका काम देगा, क्योंकि UPSSSC का कोई भरोसा नहीं है कब तक पेपर करवा ले, ठीक है, इसीलिए बराबर नोट्स बना रहेगा तो उसको रिवीजन करते रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है टेंडर। जैसे आप टेंडर जैसे निकालते हैं पेपर में, तो एस्टिमेशन आप किए रहेंगे तो आपको हेल्प मिलती है कि क्या क्या चीजें इसमें लगनी है या कितना का ये लागत इसमें है, वो आप इसी से पता लगा सकते हैं। तो टेंडर, जब टेंडर क्या चीज होता है, आमंत्रण, आमंत्रण देना। जैसे आप इनविटेशन कार्ड देते हैं किसी को, आइए हमारे घर, ठीक है, शादी ब्याह का माहौल है, तो उसी हिसाब से एक टेंडर निकाला जाता है कि आप आइए, ये बिल्डिंग हमारे बनवाना है तो आप लोग आइए, इसको देखिए और बनवाइए। तो एक टेंडर निकाला जाता है, तो जिसको जो इच्छुक होता है वो टेंडर भरता है। तो लिखेंगे टेंडर, टेंडर लिखेंगे कि टेंडर इनविटेशन, टेंडर इनविटेशन करने के लिए या टेंडर इनवाइट करने के लिए, टेंडर इनवाइट करने के लिए, करने के लिए प्रोजेक्ट का इसमें एस्टिमेशन होना जरूरी है। ये मैं एक्स्ट्रा लिखवा दे रहा हूं कि एक बार क्वेश्चन पूछा था, ठीक है। और क्या हो सकता है, पेमेंट कर, करने में थोड़ा सा सहायता मिलती है। जैसे आप एस्टिमेशन किए हैं तो आपको पता है कि दो कमरे का लागत इतना आया है, अगर वो कोई भी कॉन्ट्रैक्टर दो कमरा बना देगा और उसका पेमेंट करना होगा आपको, तो आप उसके पेमेंट जो मेजर किए हैं उसके आधार पर इसको मैच करा लीजिए, उसको देखकर कि लगभग है कि नहीं है, क्योंकि लगभग बराबर होना चाहिए। तो लिखेंगे पेमेंट करने में हेल्प मिलती है, पेमेंट करने में हेल्प मिलती है। तो ये सब क्या है, इसके फायदे हैं या उद्देश्य हैं एस्टिमेशन करने के। किसके? हाँ अंकित, नोटिस निकालना, हाँ इनवाइट करते हैं ना तभी लोग आते हैं, आठ दस कंपनियां टेंडर को फिल करती हैं, ठीक है, और जब फिल करेंगे तो उसमें से एक को वर्क दे दिया जाता है, काम दे दिया जाता है, आप ले जाइए करवाइए, उनकी योग्यता के आधार पर। हो गया। तो ये समझ में आ गया होगा कि कंस्ट्रक्शन वर्क स्टार्ट होने के पहले फंड की व्यवस्था की जा सकती है, यानी कि पैसे की व्यवस्था हो जाएगी। दूसरा, जो भी मटेरियल की क्वांटिटी लगनी है वो आप उसको ऑर्डर कर सकते हैं, मशीन को ऑर्डर कर सकते हैं, लेबर की लेबर को बुलवा सकते हैं, पहले से पता लग जाएगा। तो स्पेसिफिकेशन का अनुपालन हो सकेगा, जो भी स्पेसिफिकेशन में लिखा है किस आधार पर काम होना है आप उसको अच्छी तरीके से पालन करवा सकते हैं ताकि उसकी प्रॉपर्टी अच्छी आपको मिले। प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन पीरियड का पता लग जाता है, टाइम पीरियड का पता लग जाएगा एस्टिमेशन से। टेंडर इनवाइट करने के लिए प्रोजेक्ट का एस्टिमेशन भी होना जरूरी है ताकि आप किसी को बता सकें कि ये, ये काम होना है। पेमेंट करने से करने में हेल्प मिलती है क्योंकि पहले से आपको अनुमानित लागत पता है तो आप उसी के आधार पर पेमेंट कर सकते हैं। चलिए ठीक है, हम्म आगे देखेंगे, नेक्स्ट टॉपिक है। समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ रहा है बताइए। ऐसे ही क्लासेस चलेंगे, न्यूमेरिकल आएगा तो न्यूमेरिकल भी सारा चलता रहेगा प्रॉपर वे। सेम ऑफलाइन अगर आप कोचिंग एडमिशन लेंगे लेते हैं जिसमें सोलह सत्रह हजार रुपए लगता है छोटी कोचिंगों में, बड़े कोचिंगों में पैंतीस चालीस हजार रुपए लगता है। सेम इसी तरीके से क्लास चलती है, सेम इसी तरीके से लिखवा कर बताते हुए समझाते हुए चलते हैं। जिसको क्वेश्चन पूछना है देखिए चैट में भी क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, बाकायदा, तो हम चैट का भी रिप्लाई बराबर करते रहते हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आइए बात करते हैं टाइप ऑफ एस्टिमेशन। अगर नोट्स छूट भी जाता है तो आप पीडीएफ Upload हो जाएगी, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, आपसे वहां से कर ली, लिख सकते हैं। लिखिए type of estimation, type of estimation, ठीक है, प्राकलन के प्रकार, प्राकलन के प्रकार या फिर एस्टिमेशन के प्रकार। देखिए ये ना अलग अलग जगहों पर अलग अलग टाइप के, जैसे अलग अलग बुक में ना बहुत सारे टाइप हैं, तो कंफ्यूज मत होइएगा। मैं यहां पर एक लिख देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा इसका सारांश। ठीक, तो लिखेंगे यहां पर पहला है प्रारंभिक या खाका लागत प्राकलन, प्रारंभिक प्रारंभिक या खाका लागत प्राकलन, खाका लागत प्राकलन। ठीक है, प्रिलिमिनरी या रफ कास्ट estimate, प्रिलिमिनरी या rough cost estimate, rough cost estimate, preliminary या रफ कॉस्ट estimate. ठीक है, हाँ हाँ, अंकित कह रहे हैं तभी तो Batch ज्वाइन किए हैं, बात तो सही है। लिखेंगे इसमें, देखिए दो तरह के होते हैं इसमें type of estimate में, एक तो हमारा प्रारंभिक या खाका लागत प्रिलिमिनरी या रफ कॉस्ट estimate होता है, दूसरा होता है डिटेल्ड estimate, दूसरा होता है डिटेल्ड estimate. पहले मैं इसमें जो चार पांच है उसको अलग से लिखवा दे रहा हूं, फिर डिटेल्ड वाले की बात करेंगे। ठीक है, एक्यूरेसी ऑर्डर भी हम आपको लिखवा देंगे। तो लिखिए पहला यहां पर है, इसमें प्रिलिमिनरी या रफ कास्ट वाले में लिखेंगे इकाई या पटरी दर प्राकलन, इकाई या पटरी दर प्राकलन, इकाई या पटरी दर। देखिए ये ना आप लोग सोचिएगा कि लिखने में सर समय लग रहा है, भाई आप किसी चीज को पढ़ रहे हैं जो तीन साल में डिप्लोमा किए हैं उसको आप यहां पर पढ़ रहे हैं तैयारी में, तो थोड़ा सा समय तो लगेगा लिखने में, उसके लिए पीछे ना हटिए, लगे रहेंगे, एक ही दिन में कोई चीज नहीं पूरा होता है। लिखिए इसको यूनिट या यूनिट या running rate estimate, running rate estimate. अभी मैं बात करूंगा कि इसको प्रिलिमिनरी रफ कास्ट estimate क्यों कहते हैं, उस पर भी चर्चा होगी। दूसरा लिखेंगे कुर्सी क्षेत्रफल दर प्राकलन, कुर्सी क्षेत्रफल दर प्राकलन, कुर्सी क्षेत्रफल दर प्राकलन, plinth area rate estimate, plinth area rate estimate, plinth area rate estimate. Next है घनीय दर प्राकलन, घनीय दर प्राकलन, cubical content rate estimate, cubical content rate estimate. नाम बहुत जरूरी है, कहेंगे सर ऐसा क्यों, मैं बता रहा हूं, इस नाम से ही क्वेश्चन आएगा, इतना समझ लीजिए। इसमें क्या होता है उससे तो आता ही है, ये नाम से भी क्वेश्चन आता है। कैसे आएगा बताएंगे अभी। लिखेंगे डी, डी प्रतिशत दर प्राकलन, प्रतिशत दर प्राकलन, percentage rate estimate, percentage rate estimate. Next है ई नंबर, सामग्री व श्रमिकों के आधार पर प्राकलन, सामग्री व श्रमिकों के आधार पर, आधार पर प्राकलन, यानी कि estimate based on material and labour, estimate based on material and labour, labour and labour, L A B O U R, estimate based on material and labour बता रहे हैं, ठीक है, बता रहे हैं। देखिए इससे क्वेश्चन कैसे आता है, कभी-कभी लिख देता है कि इस रफ कास्ट एस्टिमेट नहीं है और ऑप्शन में चार दे देगा, या चार में से तीन ही इसमें से रहेगा, एक कोई उल्टा सीधा दे देगा, तो आपको इसमें से पहचानना रहेगा कि कौन सा नहीं है। मैं समझ रहे हैं, तो ऐसा क्वेश्चन इससे बन जाता है। क्लियर? तो ये हमारा प्रारंभिक या खाका लागत प्राकलन यानी कि रफ कॉस्ट है, रफ यानी कि रफली इसमें क्या होता है, एस्टिमेशन किया जाता है, एकदम एग्जैक्ट नहीं निकल के आता, लगभग बहुत ज्यादा एग्जैक्ट नहीं निकल के आता। तो रफली है तो इसीलिए इसको ये जो पांच है इसमें पांचों रफली ही निकलता है। जैसे हम अनुमान लगा इसके आधार पर इसके लगभग एकदम एग्जैक्ट भी नहीं रहता, वैसे एस्टिमेशन में एग्जैक्ट नहीं निकलता बट लगभग तो एग्जैक्ट रहता है, लेकिन इससे उतना ज्यादा एक्यूरेसी नहीं मिलती।
तो कहेंगे सर फिर किसमें एक्यूरेसी ज्यादा मिलेगी? दूसरा वाला है डिटेल्ड वाले में। दूसरा वाला क्या है? डिटेल्ड है। तो डिटेल्ड वाला जरा लिखिए। इन सब में एक एक डिस्कस होगा, हर एक पॉइंट हम डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा लिखवाते हुए। दूसरा लिखेंगे इसमें, दूसरा लिखेंगे विस्तृत या मद दर प्राकलन, विस्तृत या मद दर प्राकलन, डिटेल्ड या item rate estimate, item rate estimate, detailed या आइटम रेट एस्टिमेट। ये वाला जो है ना दूसरा वाला, ये इसमें ज्यादा एक्यूरेसी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसमें भी अलग अलग टाइप है डिटेल्ड या आइटम रेट एस्टिमेट में। जैसे पहला है सामान्य मद दर प्राकलन, सामान्य मद दर प्राकलन, प्राकलन जनरल आइटम रेट एस्टिमेट। कुछ चीजें मैं यहां पर बता रहा हूं, ध्यान सुन लीजिए। एस्टिमेट इसमें और भी है, बी नंबर भी है, सी भी है, ठीक है, कई है। जो ये सामान्य मद दर प्राकलन है, जनरल आइटम रेट एस्टिमेट है, इसी को ही डिटेल्ड भी बोलते हैं, क्योंकि ये आइटम रेट एस्टिमेट है ना, तो इसी को डिटेल्ड भी कभी-कभी बोला जाता है या बोलते भी हैं लोग, क्योंकि ये डिटेल्ड का पार्ट ही है। ये डिटेल्ड का पार्ट ही, जैसे कभी-कभी गांव में आप देखिए तो गांव में जैसे बोलते हैं नहीं, किसी का कोई जैसे ड्राइवर हो और उसका लड़का कहीं पर भाई पढ़ाई वढ़ाई कर रहा हो, तो क्लास में लड़का पढ़ाई करता रहता है, तो टीचर बोलते हैं ड्राइवर साहब उठ जाइए। उनके पापा तो हैं ड्राइवर, अब उनके लड़के हैं तो इसलिए कह दिए आप ड्राइवर उठ जाइए। बात समझ रहे हैं, यानी कि संबोधन करने लगे भाई उनके पिताजी मेन तो हैं, तो मैं ये डिटेल्ड आइटम रेट, अब ये तो इनके पार्ट है ना, तो इनको ही बुलाने लगे या डिटेल्ड। तो किसी किसी बुक में ना ये टाइप नहीं लिखता है, इसी का ही पार्ट है तो इसी को कहने लगते हैं डिटेल्ड। तो जनरल आइटम रेट एस्टिमेट ये डिटेल्ड ही है, बात समझ रहे हैं? हाँ चलिए, तो यहां पर लिखेंगे दूसरा वाला संशोधित या पुनरीक्षित प्राकलन, संशोधित या पुनरीक्षित प्राकलन, पुनरीक्षित प्राकलन। आज ये खत्म हो जाएगा चैप्टर, ठीक है। प्राकलन, जन रिवाइज्ड estimate, revised estimate, estimate, ठीक है। नेक्स्ट है, ये नोट करिए, दो और हैं अभी इसी के टाइप, अभी इसी के दो और हैं। हम्म, लगे रहिए एकदम जुनून के साथ लगे रहेंगे तो एक दिन सफलता मिलेगी जरूर। चलिए आइए आगे देखिए। नेक्स्ट है सी वाला, पूरक प्राकलन, पूरक प्राकलन, ठीक है, सप्लीमेंट्री estimate, सप्लीमेंट्री estimate, ठीक है। मरम्मती कार्य प्राकलन, मरम्मती, अब हम इसका ये लिख लीजिए, अब एक एक का डिटेल्स में समझाते हुए तब लिखवाएंगे। मरम्मती कार्य प्राकलन, रिपेयर estimate, ठीक है। तो ये टोटल जो है हमारा कंप्लीट होता है। हम्म, एक्यूरेसी ऑर्डर अभी लिखवा दें क्या? एक्यूरेसी ऑर्डर अभी लिखवा देते हैं, लिख लीजिए। उसके बाद फिर हम एक एक करके समझाते चलेंगे अच्छे से, उसके बाद लिखवाते चलेंगे, ठीक है। तो आपको हर एक बारे में पता चल जाएगा, जितने estimate है सभी के बारे में। जो इसमें आपका चार है और इधर आपका कितना है, पांच है, टोटल नौ। ये नौ प्रकार के बारे में हम आपको डिटेल्स में अब बात करेंगे, समझाएंगे, ठीक है। तो इसमें लिखिए जरा, चलिए लिखेंगे डिक्रीजिंग ऑर्डर, डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखिएगा एक्यूरेसी, डिग्री ऑफ एक्यूरेसी, ठीक है, लिखेंगे यहां पर डिग्री ऑफ एक्यूरेसी। एक मिनट रुकिए जरा सा। चलिए लिखिए डिग्री ऑफ एक्यूरेसी। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा है इसीलिए इसको अलग से लिखवा रहे हैं। डिग्री ऑफ एक्यूरेसी, जैसे कभी-कभी पूछता है ना कि कौन सा एस्टिमेट ज्यादा परिशुद्ध रिजल्ट दे रहा है, किसकी एक्यूरेसी अच्छी है। डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखवा रहे हैं, ठीक है, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। पहला लिखेंगे डिटेल्ड estimate, डिटेल्ड estimate. अब देखिए ये डिटेल्ड estimate लिखा है ना, तो डिटेल्ड estimate में जनरल आइटम रेट आएगा। इसमें क्या आएगा भाई, जनरल आइटम रेट, ठीक है, जनरल आइटम रेट। इसकी एक्यूरेसी सबसे अच्छी होती है डिटेल्ड estimate की, सबसे अधिक यही होगी। अब घटते हुए डिक्रीजिंग ऑर्डर में जा रहे हैं, घटते हुए क्रम में। उसके बाद क्यूब रेट की होती है, क्यूब रेट की, उससे कम प्लिंथ एरिया, प्लिंथ एरिया, उससे भी कम रफ। तो एग्जाम में यदि पूछा ये तो आप इस तरीके से ध्यान से देख लीजिए एक बार, सबसे अच्छी एक्यूरेसी, सबसे अधिक एक्यूरेसी डिटेल्ड estimate या जनरल आइटम रेट estimate, उससे कम क्यूब रेट की, उससे कम plinth area plinth area estimate, उससे कम रफ कॉस्ट estimate. ज्यादातर यही पूछता है, इन्हीं के बीच रिलेशन पूछेगा कौन कम है कौन ज्यादा है एक्यूरेसी के मामले में, ठीक है। एक्यूरेसी का मतलब है कि जो हम इससे क्वांटिटी का या आइटम का पता लगाते हैं या अनुमान लगाते हैं वो सही एक्यूरेसी दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ठीक है, यही चीज इससे पूछा जाता है, ठीक है। हाँ जी, यदि आप इंक्रीजिंग में करते हैं तो इंक्रीज, देखिए ये डिसेंडिंग ऑर्डर है, यानी कि घटते हुए क्रम में है एक्यूरेसी, एक्यूरेसी घट रही है। अगर आप ही उल्टा लिख देते तो एक्यूरेसी बढ़ने लगेगी, यानी पहले रफ हो जाएगा, फिर प्लिंथ, फिर क्यूब, फिर डिटेल्ड। इसीलिए एरो भी उसी हिसाब से ये लगाए हैं, सिंबल घट कम ज्यादा वाला, ठीक है। चलिए तो नोट हो गया, नोट कर लीजिए, फिर उसके बाद इसी दूसरा क्लास आगे कंटिन्यू करते हैं, उसके बाद डिटेल्स में समझाते हैं। देखिए अगर आपको समझ में आ रहा है, चीजें अच्छे से चल रही हैं, ये वीडियो यूट्यूब पर भी Upload कर देते हैं एक दो डेमो, और आप लोग वहां से शेयर कर सकते हैं, क्योंकि एप्लीकेशन तो शेयर कर नहीं सकते, तो वहां से आप अपने मित्रों वगैरह को शेयर कर सकते हैं, ठीक। चलिए ओके, बाय बाय। हाँ कट नहीं करेंगे।